दोस्तों, आज हमारे स्टूडियो में एक जाने माने फिल्म lyricist है A.M. Turaz, जिनकी हाल ही में फिल्म रिलीज हुई है Bajirao Mastani. इस फिल्म में उन्होंने तीन गाने लिखे हैं, दो गाने फिल्म में हैं, एक गाना सीडी में है लेकिन फिल्म में नहीं है, obviously due to length issues. और पोएट बड़े अच्छे हैं, मुशायरे में हिस्सा लेते हैं, प्लस अब वो राइटर भी बन चुके हैं, फिल्में लिख रहे हैं, स्क्रिप्ट्स लिख रहे हैं। तो आइए बातें करते हैं A.M. Turaz से। Welcome to ETC Bollywood Business.
Komal ji, बहुत बहुत शुक्रिया आपका और आपके ईटीसी चैनल का कि मुझे इस काबिल समझा कि मैं आपसे बात कर सकूं।
अरे आप तो बहुत काबिल है भाई, 25 फिल्में आपने इतने छोटे समय में कर ली एंड मेरे ख्याल से आप क्वालिटी पर बड़ा ध्यान देते हैं, आप हर कोई फिल्म के साथ नहीं जुड़ जाते हैं, ऐसा हमें लग रहा है, सही है?
जी बिल्कुल। देखिए, मेरी कोशिश ये होती है जो हम सबकी होनी चाहिए कि हम ऑडियंस को अच्छा काम दें, अपने अपने हिस्से का, अपने अपने फील्ड का, जो भी जो करता है। चूँकि ऑडियंस हमसे ये कहने नहीं आती कि हमें ये दो, हमें वो दो, क्योंकि उसके पास इतना टाइम नहीं है, वो अपनी पर्सनल ज़िंदगी में इतना बिजी है। तो हम जो देते हैं वो सुनते हैं। तो हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम जो भी करें, जो भी जिस, जिसका फील्ड है, वो अपना बेस्ट अच्छे से अच्छा देने की कोशिश करें।
लेकिन ये इतनी इनसिक्योर टाइप ऑफ इंडस्ट्री है जहाँ पर लोग इतने इनसिक्योर हैं, काम कोई अपने हाथ से जाने नहीं देता है, फिर आप इतने चूजी कैसे हैं? एक तो आप फिल्म फैमिली को बिलोंग नहीं करते हैं, एक फिल्म फैमिली को बिलोंग करें तो आपको पता है कि चलो अप्स एंड डाउन्स आते हैं, लेकिन क्वालिटी काउंट्स। आप बाहर के होकर इतने चूजी कैसे हो सकते हैं?
जी, दरअसल ये है कि मैं राइटिंग थोड़ी सी मतलब जानने की कोशिश कर रहा हूँ, सीख रहा हूँ। तो मुझे मेरी राइटिंग ये कहती है कि मैं थोड़ा सा वो काम करूं जिसमें मेरी रूह को सुकून मिले, मेरी रूह को नहीं, सुनने वाले की भी रूह को सुकून मिले, टच मतलब वो यहाँ लगे।
सुकून मिले,
तो बस मेरी यही कोशिश होती है, उसके चलते मैं थोड़ा सा ध्यान रखता हूँ, थोड़ी सी कोशिश करता हूँ कि मुझे जितना चाहिए उतना मिल जाए, उसके बाद भाई और भी लोग हैं तो वो भी काम करें, सभी का सबका अपना अपना एक स्टाइल होता है।
स्टाइल होता है।
हाँ जी, तो मेरी यही कोशिश होती है।
Bajirao Mastani में तो आपके गाने वाकई में बहुत ही पोएटिक थे, लेकिन आजकल बॉलीवुड के जो गाने हैं, लोग ऐसा कहते हैं कि स्तर गिर गया है, तुकबंदी ज़्यादा है। ऐसे में एक पोएट, आपकी तरह का पोएट अपने आप को सफोकेटेड फील करता है या आ, उस पोएट के लिए भी काम है?
जी आ, आ, मैं बिल्कुल ऐसा फील नहीं करता हूँ। मेरे लिए भी काम है जितना मुझे मिलना चाहिए मेरे हिस्से का जो है। देखिए मैं ये मानता हूँ कि मेरे मतलब किसी के भी हिस्से की शोहरत दौलत और इज़्ज़त वो कभी कहीं जा ही नहीं सकती, वो उसको मिल ही जाती। तो जितना मेरे हिस्से का काम है मुझे वो मिल रहा है। और थोड़ा सा मैं भी चाहता हूँ कि बहुत ज़्यादा काम करूँ और, और मुझे मिले, और मैं कोशिश भी कर रहा हूँ, बट फिर भी थोड़ी सी मुश्किलात तो होती हैं।
जब आप मुंबई आए, यूपी से हैं आप, कहाँ से आए हैं?
जी हाँ सर, मैं मुजफ्फरनगर यूपी मेरठ के पास आता है, वहाँ से बिलोंग करता हूँ।
ओके, तो जब मुंबई आए तब शुरू के साल या शुरू के महीने कैसे थे?
सर वो बहुत ही मुश्किल थे जैसे सबके साथ होते हैं, बट मुझे ज़्यादा मुश्किल इसलिए नहीं आई चूँकि मेरे साथ में मेरे घर वालों का सपोर्ट था और मेरे घर पे मैं एक किसान का बेटा हूँ, तो मतलब सब कुछ है वहाँ। ऐसा नहीं था कि मैं यहाँ से करके भेजूँगा तो ही वहाँ कुछ होगा। तो मुझे कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम इसलिए नहीं थी कि वहाँ से मैं जब मुझे ज़रूरत होती थी तो मैं मंगाता रहता था, तो वो चलता था।
किसान का बेटा तो एग्रीकल्चर में नहीं गए आप?
नहीं, एक्चुअली क्या वो बचपन से मैंने वही देखा तो मुझे लगा कि नहीं। और आ, मेरे जो जितनी आ, मेरे ख्याल से आ, जितनी पीढ़ियाँ मैं जानता था, तीन चार से, से जैसे मेरे दादा थे, मेरे वालिद साहब और फिर मैं, तो तीन तो मैंने देखी हैं। तो मुझे लगता था कि नहीं ये हो गया, ये जो है चल ही रहा है और ये हमें विरसे में मिला है। तो मुझे लगा कि कुछ अलग करना चाहिए और अलग होना चाहिए, थोड़ा सा ये टूटना चाहिए दायरा। तो मैंने वो कोशिश की। और
तो पोइट्री का शौक बचपन से था?
जी नहीं, बचपन से तो नहीं था। हाँ, बचपन से ये रहा कि मेरे वालिद साहब जो हैं वो आ, उनको शायरी का बड़ा शौक़ है सुनने का, तो मैं उनके साथ जाके, जी हाँ सुनने का सिर्फ, तो मैं उन उनके साथ काफ़ी चीज़ें सुनता था और उनसे <clears throat> बातचीत करता था।
सुनने का? हाँ हाँ।
वो उर्दू पढ़े लिखे थे तो उनसे बातचीत होती थी, तो मुझे बड़ा लगाव था। हालांकि मेरी पढ़ाई जो है वो हिंदी मीडियम से हुई है, उस वक्त वहाँ इंग्लिश मीडियम नहीं थे। आ, तो मैंने फिर भी कोशिश की, मैंने उर्दू पढ़ा और मुझे वो शौक़ था। तो उसके चलते मैंने तकरीबन 18 साल की उम्र में कुछ कहना शुरू किया होगा और साढ़े उन्नीस साल की उम्र होगी तकरीबन मैं बॉम्बे चला आया था। तो एक डेढ़ साल का एक्सपीरियंस था राइटिंग का।
तो साढ़े उन्नीस की उम्र में, साढ़े उन्नीस साल की उम्र में आपके फैमिली ने एग्री किया कि आप मुंबई जाकर स्ट्रगल करें, बिकॉज मुंबई ऐसी नगरी है जहां पर आदमी गुमराह भी हो सकता है, एंड स्पेशली गॉडफादर ना हो तो फिर चांसेस ज़्यादा होते हैं।
जी। जी बिल्कुल। मैं जब यहाँ आया तो कोई दोस्त, कोई रिश्तेदार, कोई पहचान वाला नहीं था। और इसका मेरे अब्बा ने यही कहा कि भाई आप नहीं जाएंगे, आप यहीं काम कीजिए, सब कुछ है यहाँ, मतलब आप खुद मत कीजिए तो कराइए और यहाँ रहिए कोई। और ऐसा था भी, मैं अभी भी जाकर रहूँ तो कोई इशू नहीं है वहाँ।
बट मेरी जो दादी थी वो मुझे बहुत प्यार करती थी, जो नहीं है, वो बहुत प्यार करती थी। वो हमेशा से मुझे मेरे वालिद साहब से बोलती थी कि ये तेरी मतलब तेरे पिंजरे में ये रहने वाला नहीं है, ये तू ये इसको जो करना है करने दे। और फिर जब बहुत सारी बातें हुई, डिस्कस हुआ, तो फिर अब्बा ने कहा कि नहीं जाएंगे, थोड़ा सा हुआ, लेकिन मेरी दादी ने कहा कि ये जाएगा, आप भेज रहे हैं या हम भेजें।
अरे वाह, ये तो एकदम फिल्मी सीन हो गया।
हाँ, तो मेरी दादी, हाँ मेरी दादी थोड़ा सा थी, उनका रुतबा था एक्चुअली।
रुतबा था।
हाँ, तो फिर अब्बा ने कहा नहीं ठीक है, बस हम ही भेज देंगे। तो फिर मैं
<laughs>
मुंबई आ गया।
तो जब स्ट्रगलिंग डेज थे आपके, कितना समय लगा स्ट्रगल करने में?
सर मुझे तकरीबन एक डेढ़ साल तो यही जानने में निकल गया कि film industry है कहाँ। मैं चूँकि मैं टाउन में जहाँ ट्रेन ने छोड़ा वहीं उसके आसपास मुझे जो जगह ठीक ठाक मिली, जानता नहीं था कुछ, डरते डरते वहीं रुक गया। और उसके बाद फिर मुझे एक डेढ़ साल ये ढूंढने में लग गया कि film industry है कहाँ।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो पता चला कि अंधेरी में है, यहाँ ऑफिस है। उन दिनों कुछ ऑफिस बांद्रा में भी थे, तो वो सब था। तो उसमें एक डेढ़ साल लग गया। उसके बाद मुझे टीवी में काम मिल गया, डायलॉग्स लिखने का।
तो शुरुआत आपकी Television से हुई।
जी हाँ, जी हाँ।
हम्म, Television में क्या कहा किया?
अ, सर मैं एक ETV Urdu का उन दिनों काफ़ी चल रहा था, तो मुझे चूँकि मैं उर्दू जानता था तो मुझे शाहरुख मिर्ज़ा जी ने एक गाना लिखने के लिए बुलाया था अपने सीरियल के लिए, 24 पाली हिल।
हम्म, हम्म,
तो उसमें मुझे उन्होंने फिर मुझसे बात की तो बोला मेरे डायलॉग लिखोगे? मैंने कहा जी बिल्कुल। तो फिर वहाँ राइटिंग शुरू कर दी मैंने। फिर DD one का एक सीरियल मिला। फिर इम्तियाज़ पटेल एक राइटर हुआ करते थे, उनके साथ मैंने कुछ काम करना शुरू किया फिल्म का।
हम्म, हम्म, हम्म,
बस धीरे धीरे फिर 2005 में मुझे Kudiyon Ka Hai Zamaana नाम की एक फ़िल्म थी जिसमें रेखा जी, वसुंधरा जी, किम शर्मा जी, अस्मित पटेल, ये लोग थे, महिमा चौधरी जी।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो वो फिल्म मिली मुझे, पहली फिल्म थी मेरी गाने लिखने के लिए।
अच्छा, वो पहली फिल्म थी।
जी सर।
हाँ, और उसके बाद जब पहली फिल्म मिल गई, उसके बाद ये कहना सही होगा कि उसके बाद काम मिलता ही रहा या उसके बाद भी स्ट्रगल चालू रही?
जी, उसके बाद स्ट्रगल चालू रही क्योंकि वो फिल्म नहीं मिली थी जिससे जो है वो स्पीड बन जाती है।
पेस पकड़ ले।
जी, तो वो नहीं मिली थी, वो चल रहा था।
हम्म, हम्म,
और फिर मैं उसी बीच में इस्माइल दरबार जी से मैं मिला तो उन्होंने मुझे काम दिया। मैंने उनके साथ एक इंग्लिश फिल्म थी, उसमें हिंदी में गाने थे, मैंने वो की, The Unforgettable.
हम्म,
तो वो मैंने की उनके साथ। फिर एक एल्बम आया था उनका।
जो दुबई में शूट हुई थी।
जी सर, एक फिर उनका एक एल्बम आया था रसिया साजन, तो वो एल्बम मैंने पूरा लिखा।
हम्म, हम्म।
और फिर उन्होंने मुझे सांवरिया के टाइम पे संजय लीला भंसाली जी से मिलवाया था, जब वो सांवरिया बना रहे थे।
इस्माइल दरबार जी ने मिला, मिला।
जी जी, उन्होंने मेरे कुछ गाने सुनाए तो संजय जी को अच्छे लगे।
ओके। हम्म,
उन्होंने कहा कि ठीक है, मैं इसको मिलना चाहूँगा, और मैं मिला उनसे, लेकिन वो कुछ बात नहीं बन पाई, मैं सांवरिया नहीं कर पाया।
हम्म,
उसके बाद फिर उन्होंने मुझे ये Guzaarish के टाइम पे वापस बुलाया और मैंने
याद किया। अच्छा, अच्छा। तो जब संजय लीला भंसाली के साथ काम करने लगे तब ऐसा लगा कि अब तो आ, मेरा दौर आ गया है, मेरा समय आ गया है।
जी बिल्कुल, चूँकि संजय जी मेरे इतने साल के एक्सपीरियंस में संजय जी पहले आदमी थे जिन्होंने मुझसे ये कहा था कि Turaz मेरी फिल्म भूल जाओ और धुने उन्हें छोड़ो, तुम्हारे पास जो अच्छे मुखड़े लिखे हुए हैं, जो पोएट्री तुम तुमको लगता है कि मेरी ज़िंदगी का ये बेस्ट मुखड़ा है, तो मुझे वो दो। तो मैंने वो तेरा जिक्र है इतने Guzaarish में किया, तो वो पोइट्री जो मैंने बहुत सारे लोगों को सुनाई थी लेकिन नहीं समझ में आई किसी को, वो उन, उन्होंने ली। तो मुझे लग, मुझे मुझे खुशी वहाँ काम करके ये मिली कि जो जो मैं लिखना चाहता हूँ एक्चुअली वो चीज़ मुझे लिखने का मौका मिला।
हम्म हम्म हम्म
बाकी तो देखिए साहब, एक ये जो है एक आ, दुकान है मेरी, तो इसमें सारी चीज़ें हैं, रखनी पड़ती हैं, तो वो भी हैं। बट वो एक जो चीज़ जो, जो जिस, जिसको करके जैसे पोइट्री करके मेरी रूह को सुकून मिलता है, तो वो मुझे लगा कि नहीं यहाँ, तो इसलिए मैं वो ज़्यादा खुश हूँ उनके साथ काम।
हम्म हम्म हम्म,
और चूँकि वो इतने बड़े डायरेक्टर हैं, जाहिर सी बात है, और बहुत ध्यान देते हैं चीज़ों पे, तो वो बहुत अच्छा लगा सर।
सही बात, सही।
बाकी जिनके साथ मैंने काम किया सब लोगों ने बहुत अच्छा काम किया और उनके साथ मज़ा आया है, सब अच्छा ही हुआ है। मेरे आप जितने भी गाने हैं वो उठा के देखिए मेरे, मैंने सब में कोशिश की कि जो मैं करना चाहता हूँ वही करूँ।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन इतना फ्रीडम मिलता है एक lyricist को, एक सॉन्ग राइटर को, या फिर प्रोड्यूसर के कहे अनुसार चलना पड़ता है, या डायरेक्टर डिक्टेट करता है कि मुझे इस किस्म का ही गाना चाहिए?
देखिए साहब, ये है कि ये मुझे ही पता है कि गाने फिल्म के लिए होती, मतलब होते हैं, फिल्म गानों के लिए नहीं होती है। तो जाहिर सी बात है उसका ख्याल रखना पड़ता है और उसमें कहीं कहीं तो मुश्किलात भी आती हैं उस ट्रैक पे चलने के लिए जो फिल्म का है, तो उसमें कहीं ना कहीं मेरी पोइट्री को थोड़ा सा मुझे पीछे रखना होता।
हम्म हम्म हम्म। बैक सीट लेनी पड़ती है कभी कभी।
जी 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 बिल्कुल, क्योंकि आ, फिल्म फिल्म है, फिल्म के लिए ही गाने होते हैं।
हाँ हाँ। हम्म। अ, आप मुशायरे में भी हिस्सा लेते हैं कहीं, हाल ही में आप जावेद अख्तर साहब के साथ अ, अ, विदेश गए थे।
जी हाँ।
अ, तो मुशायरे के साथ साथ फिल्म लिरिक्स बैलेंस करना आसान है या मुश्किल है?
आ, सर देखिए, मेरे लिए अब इजी हो गया है, क्योंकि पहले ये होता था कि जो जो मेरी पोइट्री थी मैं उसके लिए लड़ता था, नहीं नहीं पोइट्री रहनी चाहिए।
हम्म।
अब ये हो गया कि मैं पोइट्री अपनी वहाँ पढ़ रहा हूँ और यहाँ मैं जो एक्चुअल चाहिए फिल्म को, जो चीज़ चाहिए होती है, तो वो मैं आराम से इजीली, हाँ भाई ठीक है ये करते हैं, तो थोड़ा सा हाँ
<laughs> क्योंकि आपकी पोइट्री को एक और जगह, एक और प्लेटफॉर्म मिल चुका है।
जी जी बिल्कुल, जी जी बिल्कुल, तो उससे मुझे फ़ायदा हो रहा है, नुकसान कुछ नहीं, अच्छा ही है।
हाँ। Turaz साहब, जब लिरिक्स राइटिंग का काम इतना, या यूं कहिए वो दुकान इतनी अच्छी चल रही, मुशायरे की दुकान इतनी अच्छी चल रही, फिर आपने स्क्रिप्टिंग के बारे में कैसे सोचा? हाल ही में आपने कुछ दो या तीन स्क्रिप्ट्स लिखी है, लिख भी रहे हैं, अ, वो कैसे शुरू हुआ?
जी। आ, सर देखिए क्या है कि मेरा जो फुल टाइम जॉब जो है वो राइटिंग है, तो मैं मेरा यही है कि मैं सोता भी राइटिंग में हूँ और उठता भी राइटिंग में हूँ और घूमता फिरता भी राइटिंग में हूँ। तो फिल्म के गाने का ये है कि मैं एक तो मुझे बहुत सारा काम मिलता भी नहीं है और मैं जो भी करता हूँ साल में एक दो फिल्में, तो राइटिंग में लिरिक्स मतलब लिरिक्स लिखने में बहुत ज़्यादा काम होता नहीं है, एक दो हफ्ते में आपके जो है गाने का काम ख़त्म हो जाता है। और मुशायरे में मैं बहुत नहीं पढ़ता हूँ, बहुत नहीं जाता हूँ, मतलब जैसे ही मुझे कुछ लगता है कि नहीं यहाँ एक ये अच्छा मुशायरा हो रहा है, क्योंकि मुशायरों का भी हाल जो है वो अलग तरह का हो चुका है और ज़ाहिर सी बात है अलग अलग जगह पे मुशायरे होते हैं तो जैसा वहाँ का टेस्ट होता है वो होता है। तो मैं मुशायरों में भी जहाँ पोइट्री होती है, पोइट्री सुनी जाती है, पोइट्री पढ़ी जाती है, मैं वहीं जाता हूँ।
अच्छा।
तो वो भी बहुत ज़्यादा नहीं जाता हूँ मैं, महीने में एक दो तीन चार जगह मैं जाता हूँ, तो वो कोई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। उसके बाद फिर मेरे पास टाइम था, अभी थोड़ी सी उम्र भी हो गई, तो पहले जब बिल्कुल मैं आया था, नया था, बचपना था, तो मुझे बहुत सारा टाइम, मैं सोचता था खेल भी लूँ और ये भी कर लूँ, बट अब मैं चाहता हूँ कि मैं सिर्फ काम करूँ।
हम्म हम्म हम्म
तो उसके चलते मेरे पास काफ़ी टाइम था, तो उस बीच में मैंने वो स्क्रिप्टिंग जो है वो फिल्म राइटिंग को वो टाइम उसको दे दिया।
हम्म। तो फिल्म राइटिंग की मतलब स्क्रिप्टिंग आपने ऐसे ही शुरू कर दिया या फिर किसी का ऑफर आया और आपने वो एक्सेप्ट किया? एक होता है ना कि मैं स्क्रिप्ट लिखने लग गया, देखेंगे कौन खरीदेगा स्क्रिप्ट, और एक होता है कि कोई आपके पास आया कि हमारे लिए स्क्रिप्ट लीजिए, लिखिए।
सर देखिए, जहाँ जहाँ मैं काम कर रहा हूँ, राइटिंग, गानों की राइटिंग कर रहा हूँ, तो वहाँ चूँकि स्क्रिप्ट मैं मतलब पहले पढ़ता था, देखता था, तो मुझे लगा कि मेरे पास भी कुछ चीज़ें ऐसी हैं, कुछ ख्याल ऐसे हैं।
हम्म हम्म ओके। हम्म हम्म हम्म
बेसिकली मैं शायर हूँ तो मुझे ख्याल तो आते हैं, तो मेरे पास कुछ चीज़ें ऐसी थी कि वो जो मैं मुझे लगा कि ये जानी चाहिए और ये इन पर कुछ अच्छा हो सकता है, तो मैंने वो शेयर किया आइडिया एक दो लोगों से, तो उनको बहुत अच्छा लगा, तो वापस मैंने उसको स्क्रिप्ट की शक्ल दी और फिर आ, मुझे काम मिल गया सर।
सही सही। डिफ़िकल्ट क्या है ज़्यादा डिफ़िकल्ट, स्क्रिप्ट लिखना या गाने लिखना या पोइट्री लिखना?
देखिए सर, कोई भी क्रिएशन मुश्किल काम है, वो राइटिंग नहीं, दूसरा भी जो और फील्ड है जो सबके हैं, मेरे ख्याल से वो बहुत मुश्किल काम है।
हम्म
किसी चीज़ को पैदा करना बड़ा मुश्किल काम है, तो वो राइटिंग हो या लेग राइटिंग हो या स्क्रिप्ट राइटिंग हो या पोइट्री हो, मुश्किल काम है।
हम्म हम्म
लेकिन मुझे लगता है गाने लिखना बहुत मुश्किल है, क्योंकि उसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं।
हम्म
देखिए, राइटिंग के लिए आपके पास दो घंटे हैं और स्क्रिप्ट है, आप कह सकते हो वो बात जो कहना चाहते हो।
दो सवा दो घंटे की फिल्म होती है।
जी बिल्कुल।
हाँ,
पोइट्री में, शायरी में ये है कि आप जो कहना चाहते हैं वो आप कहिए, फ्री हैं, आपने अपने हिसाब से लिखा, अपने हिसाब से पढ़ा, ऑडियंस ने अपने हिसाब से सुना उसको। लेकिन ये जो लिरिक राइटिंग है, ये इसमें ये है कि इसमें आपको एक तो आजकल 90 परसेंट गाने मेरे ख्याल से 95 या 99 कह लीजिए, वो धुन में लिखे जाते हैं, जाहिर सी बात है क्योंकि ज़रूरत है।
Lyrics राइटिंग। सही।
एक तो वो बंदिश हो गई, उसके बाद आपको अपनी पोइट्री भी रखनी है, एक वो हो गई, उसके बाद फिल्म की सिचुएशन भी होती है और फिर डायरेक्टर का पॉइंट ऑफ व्यू भी होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो उन बहुत सारी चीज़ों को मिला के जी जी, तो वो मुश्किल काम है जी मेरे लिए।
हम्म बहुत सारी बंदिशों में बंध के लिखना पड़ता है, वो सबसे मुश्किल वो काम है। हाँ।
ऐसे तो लोग कर ही रहे हैं, सबके लिए इजी भी है, हालांकि मैं भी अब तो हैबिट हो गई है उस मतलब अब ये हुआ कि मुश्किल अगर ना हो तो मतलब मज़ा ही नहीं आता है, तो ऐसा हो गया जी।
हम्म <laughs> इंस्पायर किन चीज़ों से होते हैं आप जब गाने लिखते हैं या जब स्क्रिप्ट लिखते हैं तब?
देखिए, ये तो बड़ा मुश्किल सवाल है, मैं मतलब कुछ समझ में नहीं आता। आ, बस मैं आ, बहुत सारी चीज़ें पढ़ता हूँ।
अच्छा सुनाने के लिए आपको अच्छा सुनने वाला होना पड़ेगा, अच्छा लिखने के लिए आपको अच्छा पढ़ने वाला होना पड़ेगा, मेरा ये मानना है। तो मैं कोशिश करता हूँ जितना भी वक्त मुझे मिलता है मैं पढ़ता हूँ, और पढ़ने के बाद में बस उन्हीं चीज़ों से कुछ, देखिए कुछ नया इस दुनिया में है नहीं जो लोगों ने नहीं किया है, हो चुका है, सब कह चुके हैं।
हम्म हम्म हम्म
जितनी बातें यहाँ हम कर रहे हैं ये भी आप भी बहुत सारे लोगों के साथ जो है बैठ के ये बातें कर चुके होंगे, बट सबका अपना अपना उसको बात कहने का जो अंदाज़ है वो अलग होता है, इसीलिए वो हमको अच्छा लगता है।
हम्म हम्म अंदाज है।
तो बचा कुछ भी नहीं है, ना कुछ फिल्म बनाने के लिए बचा है, ना फिल्म लिखने के लिए बचा है, ना फिल्म देखने के लिए बचा है।
हम्म ये डरावनी डरावनी बात नहीं है ये।
नहीं नहीं बिल्कुल नहीं है सर। तो, तो अपना सबका अपना अपना अंदाज़े बयां है, वो लोग कर रहे हैं तो वो ही नया होता है।
<laughs> हम्म हम्म हम्म। Turaz साहब, आप काम मांगने जाते हैं या काम आप तक आए इसकी कोशिश में रहते हैं?
जी बिल्कुल। देखिए ये है कि मैं जब तक किसी को नहीं जानता तो मैं बिल्कुल काम नहीं मांगता, और मैं डरता हूँ कि भाई कहीं मैंने मांगा और नहीं मिला तो तो इसमें मेरी तो आ, मतलब तौहीन है ही देने वाले की भी, यार मैंने मांगा उसने दिया नहीं, मेरी नज़र में उसको नहीं लगता हुआ।
हम्म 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 करेक्ट करेक्ट।
तो मैं थोड़ा सा जब तक पहचान नहीं होती, और फिर मैं थोड़ा सा मतलब खुले दिल टाइप का आदमी हूँ, तो अगर मेरी किसी से पहचान होगी तो फिर मैं शर्माता शर्माता नहीं हूँ, फिर मतलब मैं कोई झिझक भी नहीं होती, फिर मैं उससे काम भी मांगता हूँ, उससे पैसे भी मांगता हूँ, उससे वक्त भी मांगता हूँ, फिर वो सारी चीज़ें होती।
हम्म जो फिल्में आपने लिखी है उनके बारे में कुछ बताइए, और जो लिख रहे हैं उनके बारे में भी बताइए।
जी जी बिल्कुल। अभी मेरी एक फिल्म रिलीज़ पे है, मेरे ख्याल से फरवरी में वो रिलीज़ है, कंप्लीट हो चुकी है, Direct Ishq.
हम्म
तो उसमें बहुत अच्छा म्यूज़िक भी हुआ, चूँकि मैं lyricist हूँ तो पहले मैं म्यूज़िक, हाँ जी हाँ जी, उसके गाने भी लिखे हैं मैंने, उसकी स्क्रिप्ट भी लिखी है, स्टोरी, स्क्रीन प्ले, डायलॉग्स।
अच्छा, उसके गाने लिखे हैं आपने? स्क्रिप्ट भी लिखी, ओके Okay।
तो उसमें स्वाति शर्मा करके एक सिंगर है, तो चूँकि वो फीमेल पॉइंट ऑफ व्यू से स्टोरी, तो उसमें बहुत अच्छे उन्होंने गाने गाए हैं।
गाने गाए हैं, ओके।
बन्नो गर्ल है वो, बन्नो गाना उनका काफ़ी हिट हुआ।
जी जी, स्वाति शर्मा,
जी जी, उन्होंने बहुत अच्छे गाने गाए हैं। तो मैंने वो फिल्म की है, वो रिलीज़ पे है। उसके बाद एक फिल्म और इश्काबाद मैं मैंने लिख दी है, उसका शूट शुरू हो, हो भी गया है।
ओके।
एक दो फिल्में और हैं तो वो मैं कर रहा हूँ।
हम्म यानी 2016 में आप का नाम बड़े पर्दे पर बहुत ज़्यादा पढ़ने मिलेगा।
जी इंशाल्लाह, मेरी ऐसी कोशिशें हैं।
हम्म और लिरिक्स किन किन फिल्मों के लिखे हैं बिसाइड्स these?
जी जैसे अभी ये Bajirao Mastani रिलीज़ हुई है, उसके बाद वज़ीर रिलीज़ होने वाली है।
हम्म अच्छा, वज़ीर आठ जनवरी को जो रिलीज हो गई होगी।
जी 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 हाँ, वो है। और ये Direct Ishq रिलीज़ होने वाली है, और ज़िंदगी ऑन the rocks एक फ़िल्म है, और ट्रैफिक एक फ़िल्म है, वो रिलीज़ होने वाली है, और और भी कई फिल्में हैं जो मुझे नाम याद नहीं है इस वक्त, तो वो फिल्में हैं।
हम्म हम्म
और जो इसके पहले मैं कर चुका हूँ वो जैसे संजय जी की Guzaarish थी, और एक गाना मेरा काफ़ी हिट हुआ था Jackpot फिल्म का, कभी जो बादल बरसे, तो वो थी।
जी जी।
फिर प्रकाश झा जी की चक्रव्यूह थी जिसमें कुछ गाने पे कंट्रोवर्सी भी हो गई थी।
चक्रव्यूह नक्सलाइट्स पर फिल्म थी।
जी जी हाँ, वो टाटा बिरला अंबानी बाटा उस गाने पे कुछ, उसके पहले फिर डेविड थी विजय नाम्बियार जी की, तो ऐसे ही जेल थी मधुर जी की, तो ऐसे फिल्म है।
जी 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 जी। हम्म। Turaz साहब, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बेहतरीन काम कर रहे हैं और इसी तरह आप लोगों का मनोरंजन करते रहें through your lyrics, through your scripts now. इसी दुआ के साथ हम आपको जाने देंगे, लेकिन क्योंकि आप शायर भी हैं, जाते जाते एक अगर शायरी हो जाए तो मज़ा आ जाए।
जी बिल्कुल। देखिए, मैं जहाँ भी जाता हूँ ये शेर मैं इसलिए पढ़ता हूँ चूँकि मैंने इस शेर पे अमल किया है और सबक की तरह इसको याद किया, तो मैं चाहता हूँ अगर कोई मेरा सुनने वाला इसको याद करके इस पर अमल कर ले तो मेरे लिए बहुत ही बड़ी बात होगी। वो शेर यूँ है कि ज़िंदगी नाकामियों के नाम हो, ज़िंदगी नाकामियों के नाम हो, इससे पहले कोई अच्छा काम हो। और फिर यूँ के इसलिए गुमनाम रखा है तुझे, इसलिए गुमनाम रखा है तुझे, क्यों तू मेरे नाम से बदनाम हो।
क्या बात,
ज़िंदगी नाकामियों के नाम हो, इससे पहले कोई अच्छा काम हो।
क्या बात है, क्या बात है।
शुक्रिया सर।